बाज पक्षी जिसे हम एगल या शाहीन भी कहते हैं, जिस सुम्र में बाकी परिंदों के बच्चे चीची आना सीखते हैं, उस सुम्र में एक माधा बास अपने चूजे को पंजों में दबोच कर सबसे उचा उड़ जाती है। और वह तुरी तै करने में माधा बास साथ से नौ मिनिट का समय लेती है। यहाँ से शुरू होती है उस नन्हे चूजे की कठिन परिक्षा। उसे अब यहाँ बताय जाएगा कि तू किसलिए पैदा हुआ है, तेरी दुनिया क्या है, तेरी उच्चाई क्या है, तेरा धरम ब आने के बाद उस चूजे के पंक जो कंजाइन से जकड़े होते हैं, वह खुलने लगते हैं। लगभग 9 किलो मीटर आने के बाद उनके पंक पूरे खुल जाते हैं। यह जीवन का पहला दौर होता है जब पास का बच्चा पंक फड़फडाता है। अब धरती से वह 500 मीटर होती है, लेकिन उसका पंक अभी इतना मजबूत नहीं हुआ है कि वह उड़ सके। धरती से लगभग 400-500 मीटर दूरी पर उसे अब लगता है कि उसके जीवन की शायद अंतिम्यात्रा है। फिर अचानक से एक पंजा उसे आकर अपने किरफ्त में लेता है और अपन कि वह उड़ना नहीं सीख जाता। यह ट्रेनिंग एक कमांडो की तरह होती है। तब जाकर दुनिया को एक पास मिलता है। अपने से दस गुना अधिक वजनी प्राणी का भी शिकार करता है। हिंदी में एक कहावत है। बाज के बच्चे मुंडेरों पर नहीं बेशक अपने बच्चों को अपने से चिपका कर रखिए पर उसे दुनिया की मुश्किलों से रूबरू कराईए। उन्हें लड़ना सिखाईए बिना आवशक्ता के भी संघर्ष करना सिखाईए। वर्तमान समय की अनंत सुकसुंधाओ की आदत वअभिभावकों के बेह बेलर मुर्गे जैसा बना दिया है जिसके पास मजबूत टंगरी तो है पर चल नहीं सकता। वजन्दार पंक तो है पर उड़ नहीं सकता। क्योंकि गमलों के पौधे और जमीन के पौधों में बहुत फर्क होता है। माता पिता अपने बच्चों को कोमल नहीं कठोर बना गाड़े की चाभी तभी दे जब वह कई किलोमीटर पैदल चलने से हिच की चाय ना धान दे सुबह की राम राम।